नमस्कार मैं अंकित शर्मा और क्रिक टुडे में आप सभी का स्वागत है दोस्तो विराट कोली का खराब फॉर्म ना सिर्फ भारत बलकि पूरे विश्व क्रिकेट के लिए चिंता का विशह बनता जा रहा है अब आस्टेलिया के पूर्व दिगज बल्लेबाज और कप्तान रिकी पॉंटिंग ने विराट कोली के समर्थन में एक बड़ा बयान दिया है उन्होंने विराट कोली के हालिया फॉर्म पर बात करते हुए कहा कि ये स्टार बल्लेबाज अभी भी अंतर रास्टे क्रिकेट खिलने का हकदार है आस्टेलिया ही दिगज का मानना है कि भारत्य टीम को आस्टेलिया में होने वाले आगामी टी-20 वर्ल्ड कप के लिए विराट कोली को टीम में जरूर चुनना चाहिए क्योंकि उनकी मात्र मौझूदगी ही विरोधी टीमों और खिलाडियों के लिए खौफनाक होती है एक विपक्षी कप्तान या एक विपक्षी खिलाडी होता तो मुझे उस भारत्य टीम के खिलने से डर लगता जिसमें विराट कोली शामिल हो मैं उस टीम का सामना नहीं करना चाहता जिस टीम का हिस्सा कोली होते रिकी पॉंटिंग ने आगे कहा कि मुझे पता है कि विराट कोली के सामने कुछ चुनौतिया रही है यह समय उनके लिए कठिन रहा है लेकिन मैंने इस खेल में जितने भी महान खिलाडी देके हैं वे किसी ना किसी इस तर पर इस दोर से गुजरे हैं चाहें वे बल्लेबाज हो या गेदबाज वे सबी इस तरह के खराब दोर से गुजरे हैं लेकिन उन महान खिलाडीों ने किसी ना किसी तरह से इस दोर से बाहर निकलने का रास्ता ढून निकाला अब बस विराट के ऐसा करने की देरी है यदि आप विराट को विश्च कप टीम से बाहर कर देते हैं और उनकी जगा कोई और खिलाडी बहतर प्रदर्शन कर देता है तो उनका वापसी करना मुश्किल हो जाएगा मैं कप्तान के तौर पर विराट कोली को खूब मौके देता आपको बता दें कि विराट कोली ने अब तक 99 टी-20 आई इंटरनेशनल मैच खेले हैं जिसमें उन्होंने 50 की औसस से 3,308 रन बनाए हैं जिसमें उनका सरवादिक स्कोर 94 रन का रहा है और उन्होंने भारत के लिए कई यादगार पारिया खेली हैं दोस्तों रिकी पॉंटिंग ने विराट कोली को लेकर जो बयान दिया है क्या आप इस बयान का समर्थन करते हैं या नहीं जवाब कमेंट बॉक्स में हमें लिख कर बताएं साथ की साथ इस वीडियो को शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें क्रिकेट से जुड़ी तमाम खबरे लगातार प्राप करने के लिए क्रिक टुड़े को अभी सब्सक्राइब करें फिलाल के लिए धन्यवाद